Hello friends, मैं हूं दीक्षा और स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल Easy to way में। आज के इस video में मैं आपको sleeves की cutting करके बताने वाली हूं कि आप किस तरीके से किसी भी साइज़ की जो sleeves की cutting है बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। कटिंग से पहले हम तो sleeves cutting से पहले हम sleeves का Measurements जान लेते हैं। तो यहाँ पे आपको थ्री मेज़रमेंट की ज़रूरत है। फर्स्ट जो हमारा है वो है हमारी लेंथ की आपको sleeves को कितना लंबा रखना है। सेकंड हमारी है विड्थ, विड्थ मतलब चौड़ाई। तो यहाँ पर जो चौड़ाई है उसका मतलब ये राउंड वाले भाग से है, जो हमारी sleeves ये राउंड में यहाँ पर अटैच रहती है आर्म होल में, उसे हम चौड़ाई में लेंगे। और थर्ड जो हमारा Measurements है वो है ये हमारा फिटिंग पॉइंट की आपको आस्तीन में कितनी फिटिंग को डालना है। तो आपको इस प्रकार से थ्री मेज़रमेंट की आवश्यकता होगी। अब मैं आपको sleeves की Drafting और cutting करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर sleeves की Drafting और cutting के लिए मैंने न्यूज़पेपर का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पहले मैं आपको छोटे साइज़ की sleeves की Drafting करके दिखाऊंगी। तो तो sleeves की Drafting के लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से कपड़े को लेना है और उसे पहले फोर फोल्ड में रखना है। जिस प्रकार से हम kurti cutting के लिए कपड़े को फोर फोल्ड में फोल्ड करके रखते हैं, वैसे ही आपको इसको भी फोर फोल्ड में फोल्ड करके रखना है। तो ये यहाँ से जब मैं इसे टर्न करूँगी तो ये मेरा टू फोल्ड हो गया, वन फोल्ड ये और वन फोल्ड ये, तो ये टू फोल्ड। और हम इसे एक बार और टर्न कर देंगे इस तरीके से, तो ये हमारा फोर फोल्ड हो जाएगा। तो जैसा कि आपको मैंने अभी Measurements में बताया था कि सबसे पहले हमें लेनी है लेंथ। तो हमें जो लंबाई है वो यहाँ बंद भाग साइड लेनी है। यहाँ पे जो खुला भाग साइड है वो मेरा इस तरफ है, ये देखिए ये फोर फोल्ड मेरा यहाँ है और बंद भाग साइड हम सबसे पहले लेंगे लंबाई। तो यहाँ पहले मैं आपको छोटी sleeves कट करके दिखा रही हूँ। तो मैं यहाँ पर मेरी जो sleeves की लंबाई है वो चार इंच है। चार इंच मेरी फिक्स मुझे लंबाई तैयार करके रखनी है। तो मैं इसमें जो है एक इंच एक्स्ट्रा लेकर चलूँगी, क्योंकि आधा इंच हमारा ऊपर राउंड में फोल्ड होगा और आधा नी-, हमारा नीचे। तो इस तरीके से मैंने इसमें एक इंच तो एक इंच ऐड कर लिया है। तो ये हमारी फाइव इंच हमारी लंबाई होगी। अब जो हमारी चौड़ाई है जो कि हमारे आर्म होल में जुड़ती है वो हमेशा हमें, आप किसी भी साइज़ की sleeves बनाएं और किसी भी फैब्रिक, किसी भी चीज़ के लिए बनाएं, जैसे कि आप blouse, kurti, छोटे से बच्चे की फ्रॉक या कुछ भी बनाएं, तो आपके लिए हमेशा ये करना है sleeves की चौड़ाई के लिए आपको हमेशा चेस्ट का फोर्थ भाग लेना है। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ जो sleeves कट कर रही हूँ उसमें मेरा चेस्ट जो है वो मेरा है थर्टी सिक्स इंच। तो थर्टी सिक्स का जो फोर्थ पार्ट आता है वो आता है नाइन इंच। तो नाइन इंच तो हमारा ये फोर्थ पार्ट हो गया और मैं इसमें एक इंच एक्स्ट्रा लेकर चलूँगी। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर टेन इंच पर क्या है जो है मेरा निशान लगा लूँ और इस तरीके से मैं एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो हमारी जो लंबाई थी मैं आपको फिर से बताती हूँ, यहाँ जो लंबाई हमारी फिक्स तैयार हमें चार इंच चाहिए थी, तो मैंने इसमें एक इंच मार्जिन ऐड करके पाँच इंच रखा। उसके बाद जो हमारी चौड़ाई है वो हमेशा हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। मेरा यहाँ पे जो चेस्ट था वो थर्टी सिक्स इंच था, उसका जो फोर्थ पार्ट है मेरा नाइन इंच आया, मैंने प्लस वन इंच करके यहाँ पर टेन इंच जो है मेरी विड्थ को लिया हुआ है। अब हमें क्या करना है, ये टेन इंच को मुझे ऊपर मिलाते हुए एक बॉक्स बना लेना है। जब हमने ये बॉक्स बना लिया फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो हमारा ये बाहर वाला पार्ट है, ये ओपन वाला पार्ट, यहाँ जो ये लाइन ड्रॉ की है उस लाइन का हम लेंगे हाफ इंच, मतलब कि ये हमारी तैयार फाइव इंच है, फाइव का जो हाफ है वो हमारा आता है ढाई।
तो ये हमने ढाई इंच पे एक मार्क लगा लिया है। तो जैसा ढाई इंच पे मार्क आपने यहाँ लगाया है वैसा ही ढाई इंच का मार्क आपको यहाँ बंद भाग के ऊपर साइड लगाना है। मतलब यहाँ पर भी हमें एक ढाई इंच का निशान लगाना है। मैंने यहाँ पर भी एक ये ढाई इंच का निशान लगा लिया है। अब इन दोनों निशानों को हम आपस में ज्वाइंट कर लेंगे इस तरीके से। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो मैंने यहाँ पर ये ढाई इंच लिया हुआ है इसको आपको बिल्कुल सीधा मिलाते हुए आना है और जो ये तिरछी लाइन गई है इसके ऊपर हल्का सा बस इस जो ये लाइन है बस इसको हल्का हल्का गोलाई शेप में देना है। आपको बहुत ज़्यादा गोलाई नहीं लेनी है ऊपर से, बस आपको इस लाइन को जो है, इस जो लाइन है इसको हल्की सी गोलाई के शेप में कन्वर्ट कर देना है। मैंने देखी यहाँ पे बिल्कुल हल्की हल्की सी यहाँ पर मैंने जो है गोलाई को दिया हुआ है। इस तरीके से मैंने ये देखिए गोलाई देकर इसको फिनिश कर दिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये जो हमने ये गोलाई लगाई है ये तो हमारा पीछे वाला जो हमारा हिस्सा रहता है जो बाहर की तरफ रहता है वो वाला हो गया, लेकिन हमें जो आगे जो गोलाई देनी है उसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पे ढाई इंच का निशान लगाया हुआ है वहाँ से हम इस वाली लाइन, लाइन को इस तरीके से मेज़र करेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक जो मेरा है वो आ रहा है आठ इंच, तो आठ का हमें लेना है हाफ इंच मतलब फोर इंच। फोर इंच पे मैं इस तरीके से एक मार्क करूँगी। अब हम क्या करेंगे, जो हमने फोर इंच पे मार्क किया है मुझे इसको इस तरीके से मिलाते हुए यहाँ पर एक लीफ का शेप देना है। तो इस तरीके से फिर हमें अगेन वही करना है कि यहाँ तक हम आएंगे सीधा, फिर यहाँ से हम ये नीचे की साइड लीफ बनाएंगे, जैसे पत्ती होती है ना उस तरीके से बनाते हुए इस आधा इंच को मिलाते हुए फ्रेंड्स हम इस तरीके से यहाँ पर एक इंच पहले ही इसको ख़त्म कर देंगे। ध्यान दें आपको यहाँ से एक इंच पहले ही लीफ को ख़त्म करना है। आपको ऐसा नहीं करना है कि आप इसको यहाँ से नीचे से ऐसा लेते हुए आ रहे हैं और यहाँ तक ऐसे मिलाएं, नहीं, आपको एक इंच पहले ही इसको जो नीचे वाली जो गोलाई है उसको ऊपर मिला देना है। तो इस तरीके से आपका ये मिल जाएगा। अब हमारा जो तीसरा Measurements था फिटिंग पॉइंट वाला, वो हमें ये नीचे की लाइन पर दिखना है। तो जैसे कि मेरी जो फिटिंग पॉइंट है वो यहाँ पर कुछ हम यहाँ मेज़र कर लेते हैं। तो यहाँ जो हमारा फिटिंग पॉइंट है वो आ रहा है फाइव इंच। तो फाइव इंच तो हमारा यहाँ पर फिटिंग पॉइंट है फ्रेंड्स। अब आपको इसमें दो इंच जो है आपको एक्स्ट्रा, ढाई इंच सॉरी, इसमें आपको जो ढाई इंच है वो आपको एक्स्ट्रा लूजिंग ऐड करनी है। जितना लूजिंग आप अपने जो भी फैब्रिक में बनाने में यूज़ कर रहे हैं उतनी ही आपको यहाँ लेनी है। जैसे कि आप kurti में यदि डेढ़ इंच का मार्जिन लेते हैं तो यहाँ पे आपको फिटिंग पॉइंट के साथ डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा। यदि आप blouse में ढाई इंच का मार्जिन ले रहे हैं तो आपको जितना, जैसे मैंने यहाँ पे भी blouse की आस्तीन का फिटिंग पॉइंट मेरा पाँच इंच आ रहा था तो मैंने यहाँ पर इसमें ढाई इंच ऐड कर लिया। इस तरीके से आपको ऐड करना है और फिर इस तरीके से आप इसको इस वाले पॉइंट से मिला दीजिए। इस तरीके से मैंने इसको मिला दिया है। अब आपको इसकी करनी है कटिंग। तो कटिंग करने के लिए फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसको नीचे से कट करेंगे। यहाँ से मैं इसको इस तरीके से कट करूँगी। उसके बाद जो हमारा ये फिटिंग पॉइंट आ रहा था उस फिटिंग पॉइंट को कट करेंगे हम फ्रेंड्स।
उसके बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, जो हमारी ऊपर वाली गोलाई है हमें इस गोलाई को कट करना है। तो आप इस तरीके से फ्रेंड्स इसको पेपर पे इस तरीके से हाथ रख लीजिए या कपड़े पे जिस पर भी आप कटिंग कर रहे हो, और चार और चारों कपड़ों को एक साथ पकड़ते हुए आपको ऊपर वाले राउंड को कट करना है फ्रेंड्स। और आपको इस तरीके से कट करना है कि यहाँ पर आपका नोक नहीं आनी चाहिए। आप इसको गोलाई के शेप में कट करते जाइए। जब गोलाई ख़त्म होगी तो आपकी कैंची अपने आप ही रुक जाएगी, आपको रोकने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए यहाँ पे ये मेरी ऑटोमेटिक कैंची ख़त्म हो गई, रुक गई। तो इस तरीके से आप इनको अलग कर दीजिए। अब हमें क्या करना है, हमें आगे की जो गोलाई है इसको देना है। तो आगे की गोलाई देने के लिए हम क्या करेंगे फ्रेंड, इस तरीके से वन एंड टू पार्ट्स को हाथ में ले लेंगे। ये दो पार्ट्स मेरे नीचे हैं, इन्हें हमें छोड़ देना है। हमें ऊपर के दो पार्ट्स को इस तरीके से उठाना है हल्का सा, और जैसा कि आपने इसको एक इंच यहाँ मिलाया था तो उस एक इंच को छोड़ते हुए आपको इन दोनों पार्ट्स को यहाँ से कटिंग गोलाई देते हुए इस तरीके से फिर वहीं पर मिला देना है। तो देखिए मैंने एक इंच वहाँ छोड़ दिया है और इस तरीके से मैंने दोनों के लिए कर लिया। आपको अगेन वही करना है कि गोलाई देते जाना है, ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे कैंची को, अगर आपने मान लीजिए कैंची को इस तरीके से यहाँ रोक दिया जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, तो ये कुछ यहाँ ऐसा दिखेगा, ऐसा सीधा सीधा दिखेगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है फ्रेंड्स, आपको इसको इस तरीके से लेना है और जहाँ तक गोलाई जाती जाए इसको इस तरीके से गोलाई का शेप आपको देते जाना देते जाना है। अब देखिए आपका ये शेप बन गया। इस तरीके से आपकी दोनों sleeves कट हो गई हैं। मैं आपको एक sleeves दिखाती हूँ। ये आपका आगे वाला पार्ट्स हो जाएगा फ्रेंड्स, जो आगे की तरफ ज्वाइंट होगा, और ये आपका पीछे वाला पार्ट्स हो जाएगा जो आपका पीछे की तरफ ज्वाइंट होगा। अब आपको बड़ी sleeves के लिए क्या करना है फ्रेंड्स, जब आप बड़ी sleeves काटेंगे तो आपको उस सेम ऐसे ही कटिंग करनी है, बस थोड़ा सा आपको चेंज करना है, वो मैं आपको बताती हूँ। आपको वही करना है, इस तरीके से न्यूज़पेपर लेना है। यहाँ पर मैं आपको पेपर पे कट करके दिखा रही हूँ, इसलिए मैंने कपड़े पेपर को टू फोल्ड पे रखा है। जब आप कपड़े पे कट करें तो कपड़े को आप जैसा मैंने अभी बताया वैसे फोर फोल्ड में करके रखें। आपको फिर वही करना है, पहले आप लंबाई ले लीजिए, जैसे कि मुझे यहाँ पर पंद्रह इंच लंबाई रखनी है तो पंद्रह इंच तो मेरी फिक्स है और मैं इसमें एक इंच मार्जिन ऐड कर लूँगी, मतलब इसको मैंने सोलह इंच रख लिया है। फिर मुझे यहाँ पर सीने का चौड़ाई के लिए सीने का चौथा भाग लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर 28 इंच सीने के अकॉर्डिंग आपको आस्तीन बताती हूँ, तो 28 इंच मेरा सीना है, तो 28 इंच का जो चौथा भाग है वो मेरा हो गया सेवन इंच। तो सेवन इंच तो मेरा सीना है और मुझे एक इंच इसमें एक्स्ट्रा ऐड करना है, मतलब मैं यहाँ पर आठ इंच ले लूँगी। तो ये आठ इंच मैंने ये चौड़ाई ले ली है। अब मैं क्या करूँगी, फिर से अगेन वही करूँगी कि इसको यहाँ पर इस तरीके से आठ इंच को इस ऊपर मिलाते हुए एक बॉक्स को तैयार कर लूँगी। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर एक बॉक्स रेडी कर लिया है। अगेन हम फिर वही करेंगे फ्रेंड्स कि हमें यहाँ ऊपर आगे और पीछे की गोलाई देनी है। तो गोलाई देने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, तो अभी हमने क्या किया था, जो बाहर वाला पार्ट था वहाँ पे हमने लंबाई का हाफ लिया था, लेकिन अब तो लंबाई ज़्यादा है तो हम इसमें लंबाई का हाफ नहीं ले सकते। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने अंदाज से, मतलब मन से दो से ढाई इंच के बीच में ऊपर से जगह छोड़ देनी है। ये जो ऊपर वाला एरिया है वहाँ से मैंने यहाँ पर ढाई इंच पर एक मार्क लगा लिया है, तो मैंने ढाई इंच यहाँ से लिया है। तो वही मैं करूँगी फिर से जो मैंने अभी किया था कि ढाई इंच का निशान मैं यहाँ ऊपर लगाऊंगी और फिर इन दोनों को आपस में मैं ज्वाइंट कर दूँगी।
इस तरीके से मैंने इनको आपस में ज्वाइन कर दिया है फ्रेंड्स। फिर आपको वही करना है, यहाँ से आपको सीधा जाना है और इस लाइन को हल्का सा क्या करना है, राउंड शेप में मिला देना है। ये देखिए मैंने उसी लाइन को हल्का सा राउंड शेप दे दिया है। फिर आपको क्या करना है, जो ये ढाई इंच था, इस ढाई इंच से इस ढाई इंच का जो पॉइंट है उसको मिलाकर मेज़र करना है। देखिए यहाँ पर ये छः इंच आ रहा है, तो छः का हाफ क्या हुआ, थ्री इंच। थ्री इंच में आपको वही करना है, आधा इंच का मार्क लेना है। ये आधा इंच का मैंने मार्क ले लिया है। फिर आपको वही करना है, इसको यहाँ से सीधा बनाते हुए इस तरह नीचे लीफ पत्ती का आकार देते हुए इस आधा इंच को मिलाते हुए यहाँ पर एक इंच पहले इसको क्या कर देना है, ख़त्म कर देना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक इंच पहले इसको क्या कर दिया है, ख़त्म कर दिया है। अब फिटिंग पॉइंट के लिए आप क्या करेंगे, आपकी जितनी फिटिंग आ रही है, जैसे मेरी नीचे की फिटिंग चार इंच है तो मैं इसमें ये kurti के लिए काट रही हूँ तो मैं इसमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लूँगी, तो चार में आप डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लोगे तो ये हो जाएगा आपका साढ़े पाँच इंच। तो इस तरीके से साढ़े पाँच इंच पे एक निशान लगाते हुए इस निशान को आप इस ढाई इंच वाले निशान से मिला दीजिए, मिला दीजिए। फिर आपको कटिंग्स आपको सेम वैसे ही करनी है जैसे आपने छोटी sleeves की की थी। इस तरीके से आपकी ये बड़ी sleeves बन के रेडी है फ्रेंड्स। ये आपका फ्रंट पार्ट हो गया, ये आपका बैक पार्ट हो गया। I hope friends आपको ये video पसंद आया होगा। यदि आपको ये video पसंद आया हो तो आप इस video को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको स्टिचिंग से रिलेटेड ऐसी ही video मिलती रहेंगी। मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।